नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल संस्कृत सरस्वती पर। मैं रामकुमारशास्त्री आप सभी संस्कृत प्रेमी अनुरागियों का हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं। प्यारे साथियों, हम जो कुछ भी यूट्यूब चैनल के माध्यम से पढ़ रहे हैं, बार बार आप कहते हैं कि हमें इसके नोट्स वगैरह चाहिए, ऑनलाइन व्याख्या चाहिए, टेस्ट सीरीज चाहिए, तो अब हम सबको जो भी सामग्री हम पढ़ रहे हैं उसकी online test series, online test series की व्याख्यात्मक वीडियो, साथ ही पीडीएफ नोट्स, ई नोट्स और ई बुक, प्रिंटेड नोट्स, ये सारी सामग्री यदि आप चाहते हैं तो आप Sanskrit Saraswati app mobile play store पर जाकर download करें, इंस्टॉल करें और पढ़ें। विस्तार पूर्वक से जो सामग्री आप यहाँ पढ़ रहे हैं उसकी सारी की सारी प्रिंटेड ई बुक, ई नोट्स और ऑनलाइन टेस्ट सीरीज। आज का वीडियो हम देखते हैं। वीडियो के अंत में आप मुझे जरूर बताइएगा आज का वीडियो कैसा लगा। कमेंट्स बॉक्स में आप कमेंट्स करके जो लिखते हैं उससे मुझे और ऊर्जा मिलेगी और अब बेहतर हम आगे सीखते रहेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। चलिए क्लास प्रारंभ करते हैं।
शुक्लां ब्रह्मविचारिसारि परिमाम् आद्यां जगद्व्यापिनीं वीणापुस्तकधारिणीम् अभयदां जाड्यान्धकारपहां हस्ते स्फाटिकमालिकां विदधतीं पद्मासने संस्थितां वंदे तां परमेश्वरीं भगवतीं बुद्धिप्रदां शारदां बुद्धिप्रदां शारदां।
इसके अलावा कोई समस्या हुई, विशेष किसी समस्या को ध्यान में रख करके अध्यापक द्वारा कक्षा कक्ष में शिक्षण कार्य के समय एक और कार्य करवाया सक सकता है, भाषण का आयोजन भी करवाया जा सकता है। ये तत्कालीन यानी तुरंत आंसू भाषण सुना है ना आपने, तुरंत कोई विषय ले लिया जाता है, कोई समस्या है मान लीजिए सबके विचार जानने हैं, तो इस प्रविधि का प्रयोग भी अध्यापक कक्षा कक्ष में करता था। पढ़ाते समय मान लीजिए बच्चों की बच्चों के नैतिक विकास के लिए मान लीजिए, या अपनी विषय वस्तु को थोड़ा अच्छे से समझाने के लिए या रोचक बनाने के लिए, बालकों को संस्कार चरित्र आदि की शिक्षा देने के लिए भी अध्यापक कथा कथन विधि का प्रयोग भी करते थे। यानी गुरुजी क्या करते थे, कई सारी छोटी छोटी कथाओं, जैसे आपने सुना होगा पंचतंत्र, हितोपदेश, कथा सरित सागर आदि बहुत सारी ऐसे जो है पशु पक्षियों आधारित कहानियाँ होती हैं जिनका मूल उद्देश्य होता है मनोरंजन के साथ साथ में नैतिक शिक्षा प्रदान करना। कक्षा दस की अंग्रेजी की किताब में आपने जब पढ़ाई की होगी तब वहाँ हमारे आता था स्टोरी राइटिंग, और उसके बाद में शिक्षक हमको क्या सिखाते थे, मॉरल, कि बेटा देखो थ्रस्टी करो कहानी का मतलब है ट्राई अगेन एंड अगेन, हमें हमेशा प्रयास करते रहना चाहिए, है ना। दर्जी वाला और सुई वाला जो हाथी वाली कहानी है बेटा ये हमको मिलता है टिट फॉर टेट, है ना। ग्रेडी डो की कहानी से कि लाल समय नहीं, मतलब हर तरह की कहानियाँ जो है वो कहीं ना कहीं मॉरल देके जाती है। तो कक्षा कक्ष में विषय वस्तु को सरल बनाने के लिए, रोचक बनाने के लिए और साथ ही बच्चों को मनोरंजन और उनका नैतिक विकास करने के लिए कथा कथन यानी कथा कहने का काम भी अध्यापक करता था। और सुनिए, इसके अलावा हम और क्या कर सकते हैं? बच्चों की अभिव्यक्ति कौशल के विकास के लिए भी एक बहुत प्यारी विधि है जो गुरुकुल परंपरा में भी थी और आज भी है। मैं फिर दोहरा रहा हूँ कि ये केवल ऐसा नहीं है कि उस परंपरागत पद्धति यानी गुरुकुल में ऐसा होता था, नहीं, ये विधियाँ आज भी इसी रूप में प्रयुक्त की जाती हैं। कुछ इनमें दोष है मान लीजिए, उनको हम दूर करने का प्रयास करते हैं और जो इनमें गुण है उनको हम समाहित किए आज भी पढ़ा रहे हैं। तो शिक्षक क्या करता था, छात्रों से प्रश्न करता था और छात्रों से उत्तर प्राप्त करने का प्रयास करता था। प्रश्नोत्तर विधि को देने वाले सुकरात है, इसलिए उसको सुकराती विधि भी कहते हैं। आगे डिटेल में इसकी चर्चा हम करेंगे। गद्य शिक्षण की बहुत महत्वपूर्ण विधि मानी जाती है माध्यमिक स्तर की वर्तमान में। तो उस गुरुकुल परंपरा में भी अध्यापक प्रश्नोत्तर के माध्यम से, आज की तरह पहले तो परीक्षाएं होती नहीं थी ना, आज तो आपके टेस्ट भी हो रहे हैं, तीन तीन दो दो जो है अर्धवार्षिक और वार्षिक परीक्षाएं या बोर्ड का आयोजन आठ दस बारह में हो रहा है। तो पहले तो ऐसा कुछ था ही नहीं, सारा काम मौखिक होता था, सुनना बोलना सुनना बोलना, तो परीक्षाएं भी सुनने बोलने में ही होती थी। और यदा कदा जैसे अभ्यास कार्य दिया जाता है, आज उस तरह पहले थोड़ा ना दिया जाता था कि बेटा लो पांच प्रश्न में लिख देता हूँ बोर्ड पर, आप इनको कॉपी में उतारो, ऐसा कुछ नहीं था। तो अध्यापक इसके द्वारा क्या करता था, एक तो बच्चों की अभिव्यक्ति कौशल का विकास करता होगा। कैसे? मैं आपसे प्रश्न करूंगा तो आप कुछ बोलेंगे, कुछ बोलेंगे इसका मतलब अभिव्यक्ति करना आप सीखेंगे, आपको अभिव्यक्ति करना आ जाएगा। दूसरी बात, मैं आपसे प्रश्न इसलिए भी कर रहा हूं ताकि आप मेरे शिक्षण कार्य में जुड़े रहें। तीसरी बात, आपसे मैं प्रश्न इसलिए भी कर रहा हूं ताकि आपका लगातार ध्यान मेरे शिक्षण कार्य में बना रहे, कक्षा में अनुशासन बना रहे। चौथी बात, मैं प्रश्न आपसे इसलिए भी कर रहा हूं कि मुझे कम से कम ये तो पता चले, मुझे ये फीडबैक मिलता रहे, मुझे प्रतिपुष्टि मिलती रहे, मुझे पुनर्बलन मिलता रहे कि वास्तव में जो मैं पढ़ा रहा हूँ वो आप तक पहुंच भी रहा है कि नहीं रहा। आप केवल कान खोल करके, आंखें खोल करके मेरे सामने बैठे हैं और आप बहुत अच्छे से मुझे देख रहे हैं और मैं ये समझ लूँ कि हाँ ठीक है आप मुझे देख रहे हैं, इसका मतलब आप मुझे सुन रहे होंगे, समझ रहे होंगे, तो इनसे पता नहीं चलता, लेकिन प्रश्नोत्तर के माध्यम से शिक्षक को ये सारी बातें पता चल जाती हैं। इसके अलावा दोस्तों एक होती है आपकी व्याकरण विधि। व्याकरण क्या है? अपने आप में एक पृथक विधि है। आप सबको पता है कि भाषा में जो सबसे प्रधान तत्व है ना, उसका नाम ही व्याकरण होता है। भाषा के गद्य पद्य नाटक अनुवाद आदि विधाओं में जब भी आप प्रवेश करेंगे, इसलिए व्याकरण को मैंने आपको जो वर्णमाला पढ़ाई थी ना, तब भी मैंने आपको समझाया था कि ये भाषा का प्रवेश द्वार है। क्यों है? क्योंकि आप साहित्य पढ़ें, आप धर्मशास्त्र पढ़ें, आप दर्शन पढ़ें, आप या गद्य पद्य नाटक कोई सा भी आप भाषा का कोई सा भी अवयव आप पढ़ें, कोई सा भी अंग सोपान आप पढ़ें, किसी भी रूप में आप भाषा का अध्ययन करें, बिना व्याकरण के आपको शब्द का अर्थ नहीं आता है। और बिना अर्थ ज्ञान के कोई सा भी विधा पढ़े आप, नाटक पढ़े कैसे अर्थ पकड़ेंगे भैया, साहित्य पढ़े आप कैसे अर्थ पकड़ेंगे, गद्य पद्य पढ़े आप कैसे अर्थ पकड़ेंगे। तो व्याकरण को भी क्या होता था उस गुरुकुल परंपरा में, आज भी होता है, स्वतंत्र व्याकरण का अध्ययन भी होता है। औपचारिक अनौपचारिक या सहयोगात्मक तीन रूपों में आप संस्कृत व्याकरण का अध्ययन करते हैं, हिंदी व्याकरण का अध्ययन करते हैं, अंग्रेजी व्याकरण का अध्ययन करते हैं। तो व्याकरण को भी अलग से पढ़ाने का एक तरीका था, यानी कक्षा कक्ष में सारी चीजों को तो हम साथ लेकर चलते ही चलते थे, वेद पढ़ते थे, वेदांग पढ़ते थे, लेकिन वेदांग में जो एक वेदांग है जिसको हमने प्रधान अंग कहा था, याद होगा आपको, व्याकरण, उसको भी एक अलग से पढ़ाने का कार्यक्रम होता था। इसलिए कुछ ऐसी विशेष विधि जो आपकी व्याकरण को ही ध्यान में रख करके करवाई जाती थी, उसमें केवल व्याकरण का ही शिक्षण करवाया जाता था, उसको हम व्याकरण विधि कहेंगे।
और अंत में दोस्तों जो दसवें नंबर पे मैं आपको बताने जा रहा हूं उसका नाम है कक्षा नायक विधि। अभी मैं सिर्फ नाम बता रहा हूं ताकि आपको याद हो जाए, बाकी एक एक डिटेल में हम चर्चा भी करेंगे। कक्षा नायक के नाम से ही पता चल रहा है कि यहाँ कक्षा का एक नायक बना दिया जाता है। दोस्तों अधिक ज्ञान रखने वाला एक व्यक्ति, अनुशासित एक छात्र, शिष्य के गुरु के समान ही व्यवहार वाला या गुरु के समान ही ज्ञान विज्ञान रखने वाला या उनसे थोड़ा कम ज्ञान विज्ञान रखने वाला एक अनुशासित छात्र रहता था। गुरु की अनुपस्थिति में कक्षा का अनुशासन बनाए रखने के लिए और कक्षा में उसी तरह से शिक्षण कार्य के चलते रहे कि वो बार बार जो है आपका परेशान नहीं हो, कक्षा का अनुशासन बना रहे, कक्षा जो है अपने लय में चलती रहे, इसके लिए कक्षा के किसी एक विशेष व्यक्ति को, विशेष छात्र को गुरु की भूमिका में जो है रख दिया जाता था। ऐसी विधि का नाम ही क्या होता है, कक्षा नायक विधि। आज भी हम ऐसा करते हैं, कक्षा में मॉनिटर जिसको बोलते हैं, कक्षा का मॉनिटर बना दिए जाते हैं। इससे क्या फायदा मिलता है कि गुरु की अनुपस्थिति में भी कक्षा चलती रहती है, अनुशासन बना रहता है, वो जवाबदेही बनी रहती है। कहीं ना कहीं गुरु के ही समान उस कक्षा नायक को मान करके कक्षा का सारे कार्य संचालित होते रहते हैं। इस प्रकार गुरुकुल परंपरा में जो मुख्य मैंने आपको बताया कि ये तो क्या है, एक तरीका है, एक एक पद्धति है, एक परंपरा है, है ना, एक सिस्टम है, एक मैनेजमेंट है। तो ये तो विधि हो नहीं सकती। मैं गुरुकुल से कोई पढ़ा रहा होता, बोले गुरुजी किससे पढ़ा रहे हो, बोले मैं तो गुरुकुल विधि मेथड, ये मेथड नहीं है भाई, उससे नहीं पढ़ा सकते आप। ये तो एक तरीका है, एक नियोजन था, एक प्रबंधन था, एक गुरुकुल में सारा काम होता था। लेकिन कक्षा कक्ष में जब गुरु पढ़ाते थे तब कौन कौन सी विधियों का सारा काम मौखिक होता था, इसलिए इसमें मौखिक विधि का प्रयोग है। सूत्र यानी सब काम जो सारा का सारा ज्ञान दिया जाता था वो बहुत कम शब्दों में दिया जाता था, गागर में सागर भरने का काम किया जाता था, बहुत अधिक विषय वस्तु को लघु रूप में रखा जाता था, इसलिए सूत्र विधि है। पारायण सूत्र विधि में दिए गए विषय वस्तु को याद करना पड़ता था, यहाँ आज की तरह नोट्स नहीं होते थे, बार बार दोहराना पारायण था। कठिन शब्दों की गुरुजी को व्याख्या करने की आवश्यकता पड़ती थी, उनके स्पष्टीकरण के लिए, सरलीकरण के लिए, विस्तृत रूप देने के लिए व्याख्या विधि का सारा अध्यापक लेता था। छात्रों को अवबोध तक पहुंचाने के लिए वाद विवाद, किसी समस्या के ऊपर बच्चों के विचार जानने हेतु या उसके समाधान के लिए भाषण, कभी कभी कथा कथन भी कर देते थे, कभी प्रश्नोत्तर भी पूछ लिया करते, अलग से व्याकरण भी पढ़ाई जाती है और साथ में गुरु की अनुपस्थिति में कक्षा नायक विधि का प्रयोग भी किया जाता था। ये तो क्या है, ये वास्तव में प्राचीनतम रूप है, यानी मौलिक रूप है, ओरिजिनल संस्कृत के प्रारंभिक उन दिनों का ज्ञान है जिसको हमने किस परंपरा में सीखा है, गुरुकुल परंपरा में। उसके बाद में दूसरी कौन है, विद्यालय परंपरा। अब ये विद्यालय परंपरा लॉर्ड मैकाले की शिक्षा नीति ने अंग्रेजों के साथ हमारे देश में आई है। अंग्रेजों का एक उद्देश्य था, एक लक्ष्य था कि हिंदुस्तान में पढ़ाए जाने वाली चौदह विद्या, ज्ञान विज्ञान, वेद, ब्राह्मण, आरण्यक, उपनिषद, धर्मशास्त्र, ये सब क्या है, इनको हटाओ। हमें क्या करना है, एक ऐसा शिक्षित वर्ग तैयार करना है जो अंग्रेजी जान सके और अंग्रेजों के प्रति विश्वस्त रहे, श्रद्धावान बना रहे, अपने सांस्कृतिक विरासत, इतिहास के गौरव को छोड़कर हमारी पूजा करे, हमको माने कि हम जो है ना बुद्धिजीवी लोग हैं, हमारे पास विज्ञान है, ये धर्म इनको लेकर हम आगे नहीं बढ़ सकते। इस प्रकार की कई सारी मिशनरियाँ जो थी उन्होंने हमारे भारतीय समाज के लोगों के मानसिक विचारों को बदला, जगह जगह विद्यालय खोले गए, मिशनरियाँ खोली गई।
तो गुरुकुल परंपरा के बाद का जो समय रहा, जब अंग्रेज हमारे देश में आए तो उन्होंने क्या खोल दिए धीरे धीरे विद्यालय। तो ये तो है तो परंपरागत शिक्षण का ही सोपान, लेकिन ये दूसरा वाला है जो लॉर्ड मेकाले की शिक्षा नीति के साथ ही आए। मेरे प्यारे साथियों, विद्यालय परंपरा में जब आप बात करेंगे तो यह दो प्रकार की विधियों के नाम आपको याद रखने हैं। इसमें एक विधि आपकी आती है जिसका नाम है व्याकरण अनुवाद विधि। कौन सी? व्याकरण। इसको डिटेल में पढ़ाऊंगा मैं, अभी सिर्फ हम सीख रहे हैं कि हम यहाँ कौन कौन सी विधियों की बात करेंगे। तो सबसे पहली विधि तो आप कौन सी सीखेंगे यहाँ पर? व्याकरण अनुवाद विधि सीखेंगे। व्याकरण अनुवाद विधि में व्याकरण और अनुवाद के सहारे बच्चे को शिक्षण कार्य यानी भाषा सिखाई जाती है। हिंदी आप सिखा रहे हैं तो उसका छोटा छोटे नियम आप बच्चे को बताइए और फिर उनका अनुवाद। जैसे आपने अंग्रेजी में क्या किया अनुवाद के लिए टेंस सीखे थे ना, गुरुजी कक्षा में आते थे, सबसे पहले आपको गोल्डन नियम नंबर वन है ना, ता है ती है करके नियम बताते थे और फिर अभ्यास के लिए अनुवाद करते थे और करवाते भी थे। इसको देने वाले भंडारकर हैं, इसलिए इस विधि का जो दूसरा नाम है उसका नाम क्या है? भंडारकर विधि है, है ना। तो भंडारकर विधि कहें चाहे व्याकरण अनुवाद विधि कहें, आगे डिटेल में हम इसको पढ़ेंगे। दूसरी जो याद रखिएगा दोस्तों, अपने आप में ध्यान रखना, प्राचीन विधि नहीं है लेकिन परंपरागत विधि जरूर है, क्योंकि इन सभी में शिक्षण कार्य परंपरा से करवाया जाता है, परंपरागत शिक्षण कार्य करवाया जाता है, इसलिए इनको हम प्राचीन या परंपरागत विधियां कह देते हैं। दूसरा जो था विद्यालय परंपरा में मैंने नाम इसका स्कूल दिया है, तो उसके साथ में अंग्रेजों ने एक चीज हमको दी। उन्होंने कहा कि क्या ये मौखिक वौखिक लगे रहते हो भैया, भाषा में तो चार चीजें होती हैं, सुनना, बोलना, पढ़ना, लिखना, है ना। तो ये सुनना बोलना तो आपका बहुत बढ़िया हो रहा है, लेकिन पढ़ना लिखना कहाँ हो रहा है? तो उन्होंने क्या किया, जो सारा का सारा मौखिक कार्य था उस मौखिक कार्य के साथ साथ लिखित कार्य जोड़ दिया ना, पढ़ना और लिखना भी जोड़ दिया। और वो जो सारा का सारा ज्ञान पढ़ना कहाँ है उसके लिए पाठ्य पुस्तक लिख दी। तो पठन लेखन के रूप में आपके सामने पाठ्य पुस्तक रखी, जिसको भारत में लाने का डॉक्टर वेस्ट महोदय का बड़ा योगदान है। अंग्रेजों के जमाने में ये काम हुआ। तो लॉर्ड मेकाले की शिक्षा नीति के साथ व्याकरण अनुवाद के सारे पढ़ाने की विधि आई, भंडारकर विधि, और साथ में किताब को ही पाठ्यक्रम का या किताब को ही शिक्षण का आधार बना दिया गया कि हमारी जो भी शिक्षा होगी, माध्यमिक, उच्च माध्यमिक, कॉलेज शिक्षा वगैरह सारी, उसमें हम क्या पढ़ने वाले हैं उन सबको हमने एक पाठ्यक्रम का नाम देकर एक दायरे में बांध दिया और शिक्षक के लिए आदि से अंत तक एक सोपान बांध दिया कि आपको इसमें यहाँ से स्टार्ट करना और यहाँ जाके खत्म करना है। अब मेरी बात को थोड़ा सुनिएगा आप। मैं आपको परंपरागत विधियां पढ़ा रहा हूं, मौलिक विधियां पढ़ा रहा हूं, प्राचीन विधियां पढ़ा रहा हूं। इसमें सारा का सारा काम परंपरागत रूप से किया जाता है, इसलिए परंपरागत विधियां भी कहते हैं। ठीक है, ये दो विधियां नहीं है, मैंने दो प्रकार की पद्धतियों में बांटा है कि प्राचीन समय का शिक्षण, ये जो प्राचीन विधियां हैं इनको मैं कैसे कैसे सीखूंगा, तो कुछ गुरुकुल में होने वाली थी जो बहुत सबसे प्राचीन है, ये सारी विधियां ऐसी हैं जो सबसे पुरानी है। और उसके साथ जब गुरुकुल का अंतिम दौर चला और विद्यालय की शुरुआत चली, जब जाकर एक व्याकरण अनुवाद और पाठ्यपुस्तक विधि आई है।
याद रखिएगा, पाठ्य पुस्तक विधि विद्यालय परंपरा का एक सोपान है। ये परंपरागत साधन हो सकता है, ये परंपरागत विधि हो सकती है, पर इसको मैं प्राचीन विधि नहीं कहूंगा। क्यों नहीं कहूंगा? क्योंकि मैंने पहले ही बोला कि लॉर्ड मेकाले की शिक्षा नीति से पहले गुरुकुल और ये सारी क्या हैं, प्राचीन या प्राचीनतम विधियां हैं। यही लॉर्ड मेकाले की शिक्षा नीति के साथ स्कूल आया और स्कूल में व्याकरण अनुवाद विधि लॉर्ड मेकाले की शिक्षा नीति के साथ आई है। तो सात तक या उससे पहले की सब प्राचीन विधियां हैं, जबकि विद्यालय के साथ के उसके बाद में पाठ्य पुस्तक अंग्रेजी लेकर आए तो इसको मैं प्राचीन नहीं कह सकता। सौ डेढ़ सौ साल पहले का कोई कॉन्सेप्ट हो, सौ दो सौ साल पहले का कोई कॉन्सेप्ट हो, उसको मैं प्राचीन कैसे कह दूंगा? हाँ, ये परंपरागत चीज जरूर है। कौन? पाठ्य पुस्तक। परंपरागत क्यों है? क्योंकि इसका शिक्षण कार्य इसका परंपरागत रूप से करवाया जाता है। इसलिए मैं इस विधि को यहां से उठा करके, सुनना मेरी बात को, विद्यालय परंपरा में इन दो चीजों को आप रख सकते हैं, लेकिन पाठ्य पुस्तक जो विधि है ना, इसको उठा करके अब मैं कहां ले जाऊंगा, इसको नवीन विधियों में ले जाऊंगा। चलिए बात करते हैं तो नवीन सिद्ध विधि किसको मानेंगे आप? तो नवीन विधि आप उसको माने जो लॉर्ड मेकाले की शिक्षा नीति के बाद आई है। उसमें एक सबसे अच्छी विधि है जो वर्तमान शिक्षण का आधार बनी बैठी है और उसका नाम क्या है? पाठ्य पुस्तक विधि। यानी सारा का सारा शिक्षण जो कार्य होता है वो शिक्षण कार्य का आधार बताइए क्या माना जाता है? आपका पाठ्य पुस्तक माना जाता है, नंबर एक। दूसरा हम पढ़ेंगे जो भाषा शिक्षण की सर्वश्रेष्ठ विधि है और जिसका नाम बताइए क्या है? प्रत्यक्ष विधि है, निर्बाध विधि है, सुबोध विधि है। ऐसे कई सारे नामों से आपने इसको पढ़ा होगा और परीक्षा में हमेशा एक सवाल इसका आता है। जब कोई भाषा पढ़ाई जाए, उस भाषा को उसी भाषा में पढ़ाया जाए, है ना, तो उसको हम बोलते हैं डायरेक्ट मेथड या प्रत्यक्ष विधि। इसके साथ जब आप आगे बढ़ते हैं तब आपने नाम सुना होगा हर्बर्ट की पंचपदी विधि, है ना। हर्बर्ट जो है आपके, उस हर्बर्ट ने आगे जाकर के पांच पदों की एक विधि दी, पांच सोपानों की एक विधि दी है, जिसको हम बोलते हैं हर्बर्ट की पंचपदी विधि। हालांकि हर्बर्ट ने इसमें चार ही सोपान दिए, लेकिन उनके जो शिष्य हैं सिलर या जिलर और रेन।
तो दोस्तों ये थी आज की क्लास, एक नए अंदाज में, एक नए विषय वस्तु के साथ, एक नए तरीके के साथ। आशा करता हूँ आज का वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा होगा। आज की क्लास आपकी प्रतियोगी परीक्षा के लिए बहुत लाभदायक रहेगी। दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा, वास्तविक आपका अनुभव कैसा रहा, ये कमेंट्स बॉक्स में आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएंगे। आपके कमेंट्स को पढ़ करके मैं जवाब दूंगा और भी हम बहुत सारी अच्छी अच्छी चीज़ें पढ़ते रहेंगे, सीखते रहेंगे। आपके कमेंट्स से मुझे जो ऊर्जा मिलती है, यकीन मानिएगा आने वाली क्लासें और भी जोरदार होंगी, आपके लिए जो वास्तव में फायदेमंद रहेंगी। REET और CTET या कोई भी सीट परीक्षा होगी उसमें हम बहुत अच्छा प्राप्त करेंगे। बने रहिएगा चैनल के साथ। जय तु संस्कृतम, जय तु भारतम।